हेलो एवरीवन, Competitive Exam में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज मैं आपके लिए जियोग्राफी से रिलेटेड महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आ गया हूँ, जो ओल्ड हमारे क्वेश्चन पेपरों में पूछे गए हैं। वो सभी जियोग्राफी के क्वेश्चन हम यहाँ डिस्कस करेंगे, जो आपके आने वाले एग्जामों के लिए आपकी काफ़ी मदद करेंगे। तो चलिए आज का ये सेशन हम शुरू करते हैं। इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है वो 172 से स्टार्ट हो रहा है। पहला क्वेश्चन है, the network of the series of vertical and horizontal line is known as. ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज रेखाओं की श्रेणी का नेटवर्क कहलाता है उसको जियोग्राफिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम यानी भौगोलिक निर्देशक तंत्र। डी इसका सही आंसर है। और 173 है, which isohel is the isopleth of, यानी कि कौन सी समताप रेखा समान रेखा है, तो वो है सनशाइन, धूप। सही, ए इसका सही आंसर होगा। Which river cross Tropic of Capricorn twice, यानी कि कौन सी नदी मकर रेखा को दो बार काटती है, तो वो मकर रेखा को लिम्पोपो रिवर। बी इसका सही आंसर है। 175 है, steppes is related to which biome, यानी कि स्टेपी किस बायोमास से संबंधित है। स्टेपी जो है घास के मैदान है, यानी स्टेपीज घास के मैदान है। ये इसका सही आंसर होगा। वर्षा जल की तुलना में समुद्री जल अधिक लवणीय होता है क्योंकि the sea water is more salty than rainy water because नदियाँ मृदा से लवण समुद्र में गिराती है। सी इसका सही आंसर होगा। What is the ecological system integrating all living beings and their relationship, सभी सजीवों और उनके संबंधों को एकीकृत करने वाली पारिस्थितिक तंत्र क्या कहलाता है, तो वो कहलाता है बायोस्फीयर यानी कि जैवमंडल। 178 है, समुद्र का चौड़ा प्रवेश मार्ग प्राय अवतल आकार का होता है जो कहलाता है a wide in inlet of the sea usually concave in shape in term as, तो वो है खाड़ी, खाड़ी कहलाता है। 179 है, हिमालयी पर्वत श्रृंखला उदाहरण है, तो Himalayas mountain range is an example of, तो वह है फोल्ड माउंटेन, वलित पर्वत का। डी इसका सही आंसर होगा। कौन सी नदी पंजाब से संबंधित नहीं है, तो आपको पता है सतलुज पंजाब में बहती है, रावी पंजाब में जाती है और ब्यास भी पंजाब में जाती है, तो ताप्ती नदी का संबंध पंजाब से नहीं है। During the south western monsoon Tamil Nadu remain dry because, दक्षिण पश्चिम मानसून के दौरान तमिलनाडु सूखा रहता है क्योंकि यह वर्षा आधिचित क्षेत्र में स्थित है। It is located in rain shadow area, तो ए इसका सही आंसर है। 182 है, निम्नलिखित में से किस राज्य में लेटराइट मिट्टी पाई जाती है, तो लेटराइट मिट्टी महाराष्ट्र एरिया में पाई जाती है। 183 है, कौन सा मृदा अपरदन का कारण नहीं है, यानी कि which is not a cause of soil erosion, तो जो है अवक्षयनन यानी कि वेदरिंग, अवक्षयनन, सी इसका सही आंसर है। 184 है, जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र की प्रथम योजना कौन सी थी, यानी कि which was the first scheme of biosphere reserve area, तो वो है नीलगिरी जैव मंडल क्षेत्र। बी इसका सही आंसर है।
185 है, कौन सी जल विद्युत परियोजना तमिलनाडु में नहीं है? तो जो तब अलियार तमिलनाडु में है, पेरियार तमिलनाडु में है और कुंडाहा ये भी तमिलनाडु में है। इडुक्की जो बाँध है ये केरल में स्थित है। ये ये इसका सही आंसर होगा। 186 है, भारत का कौन सा पड़ोसी देश विश्व में अफीम का सबसे बड़ा उत्पादक देश है? तो अफगानिस्तान अफीम का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। भारत का सबसे बड़ा जनजातीय समूह है भील, जो कि मध्य प्रदेश में पाया जाता है भील। 188 है, अंतर्राष्ट्रीय सुनामी चेतावनी तंत्र भारत में कब अंगीकार किया गया? यानी कि when did India's adopted the international tsunami warning system? तो 2006 में इसको अडॉप्ट किया गया। 189 है, in India there are many coal field found in, यानी कि दामोदर जो वैली है आपकी झारखंड की, वहाँ काफ़ी कोल फील्ड मिलते हैं। 190 है, कवक फंजाई के अध्ययन को क्या कहा जाता है? What what do you call the study of fungi? Fungi के कवक के अध्ययन को बोलते हैं माइकोलॉजी। माइकोलॉजी। 191 है, अग्रगामी अग्र अंग्रामी अर्ली ब्लास्ट सामान्य रोग है। Early blight is the common disease of, ये जो एक आलू की बीमारी है। जैव निम्नीकरण अपशिष्ट को डैश की सहायता से उपयोगी पदार्थों में परिवर्तित किया जा सकता है, वो है जीवाणु बैक्टीरिया की सहायता से। बच्चों में विटामिन डी की कमी के कारण कौन सा रोग होता है? बच्चों में जो है विटामिन डी की कमी के कारण रिकेटस हो जाता है, रिकेटस हो जाता है। और वन नाइन्टी फोर है, वन वन नाइन्टी फोर है, हीमोग्लोबिन की उच्च बंधुता होती है। Haemoglobin has the highest affinity for carbon monoxide के प्रति, कार्बन मोनोक्साइड के प्रति इसकी सबसे ज़्यादा बंधुता होती है। और 195 है, पुरुषों में प्रतिस्थापित होने वाले दांतों की संख्या है, the numbers of teeth which are replaced in man are, वो है बीस, बीस का सही आंसर होगा। 196 है, वृक्क की कार्यात्मक इकाई है नेफ्रॉन, यानी कि the function unit of kidney is nephron. 197 है, मेनिनजाइटिस एक रोग है जो प्रभावित करता है, यानी कि meningitis is the disease of which affect the brain, मस्तिष्क। डी इसका सही आंसर है। 198 है, रक्त में यूरिक अम्ल के उच्च स्तर के कारण होता है, यानी high level of uric acid in the blood cause, तो वो होता है गोट्स, यानी कि गठिया। 199 है, वह पशु जो कि अत्यधिक गर्मी सहन कर सकता है वो है the the animal which can be tolerate the more summer heat, वो है बकरी। सी इसका सही आंसर होगा। दो सौ क्वेश्चन है, when when hot liquid is poured into a thick glass tumbler is crack because of glass. जब मोटे कांच के गिलास में गर्म द्रव डाला जाता है तो चटक जाता है, क्योंकि कांच ऊष्मा का कुचालक है, इसीलिए केवल आंतरिक सतह का विस्तार होता है। तो इसका सही आंसर है।
तो आज आज हमने लगभग 20 से 30 क्वेश्चन जियोग्राफी के ओल्ड क्वेश्चन पेपर के डिस्कस किए। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा हो तो आप इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हो। और इसी प्रकार के फ्यूचर अपडेट के लिए आप हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल से जुड़ सकते हो। धन्यवाद।